इंडस्ट्री में 34 साल पूरे होने के साथ सलमान खान ने अनौन्स की अपनी नई फिल्म किसी का भाई किसी की जान शोल्डर गट लंबे बालों को फ्रॉंट कर शेर किया फॉर्स्ट लुक बॉलिवू सूपस्टार सलमान खान को आज बॉलिवूर्ड इंडस्ट्री का सुल्तान कहा जाता है लेकिन सलमान कान को फिल्म इंडस्ट्री ने पहली बार 26 अगस 1988 को फिल्म बीवी हो तो ऐसी के साथ स्क्रीन पर देखा गया था जबकि इस फिल्म में सलमान खान का रोल काफी छोटा था उन्होंने एक साल बाद 1989 में मैंने प्यार किया के साथ इंडस्ट्री में अपनी स्थिती मजबूत की ऐसे में अब 34 साल बाद सलमान खान बॉलिवूड इंडस्ट्री के बिके सूपरस्टार में से एक है और इतने सालों के अपने सफर के दौरान उन्होंने इंडियन सिनेमा को कई सबसे बड़ी हिट्स और मोस्ट आइकॉनिक ब्लॉकबस्टर्स दी हैं इस खास मौके को सलमान के फैंस उन्हें हैस्टेक 34 यर्ज ओफ सलमान खान एरा ट्रेंड करके सेलिब्रेट किया है और सूपरस्टार ने अपने सभी सोशल मीडिया प्लैटफॉर्म पर एक स्पेशल पोस्ट शेयर कर उनके इस प्यार को स्विकार किया है सलमान ने प्यार और समर्थन के लिए उन सभी को धन्यवाद दिया और इसके बाद अपनी नई फिल्म किसी का भाई किसी की जान को अनौन्स किया सलमान द्वारा एक लीट करने वाले पोस्ट जिसमें उनकी आने वाली फिल्म के बारे में एक नया वीडियो है उन्होंने लिखा 34 सल पहले अब था और 34 सल बाद भी अब है मेरे जीवन की यातरा कहीं से भी शुरू हो जो अब और यहां दो शब्दों से बनी है मेरे साथ रहने के लिए धन्यवाद जो अब था अब मेरे साथ रहने के लिए धन्यवाद असल में इसकी सराना करता हूँ सलमान ने अपने अनोखे अंदास में वीडियो के अंत में फिल्म के टाइटल का खुलासा करते हुए कहा किसी का भाई किसी की जान और हम सिर्फ सलमान पर भरोसा करते हैं कि वे फिल्मों की गोशना करे और अपने फैंस को इस तरह के दिल्चस्प तरीके से अपडेट दे अपलोट किये गए वीडियो में सूपस्टा सलमान के ग्रैटिटूट से भरे एक टेक्स्ट के साथ शुरू होता है जो अपने फैन से लगतर प्यार और समर्थन के लिए उनके आबारी है जिसके बार टेक्स्ट गायब हो जाता है और अभिनेता खुद का एक बहुत ही नया और अनोखा रूप पेश करते हैं हम देख सकते हैं कि सलमान अपने नए शोल्डर कट लंबे बालो को प्लॉन करते हुए दिखा रहे हैं अपने चश्मी के साथ स्टार दर्शकू की आँखों के लिए बेहत आकरशक लग रहे हैं जैसे ही उनका लुप गायब होता है सलमान की आने वाली फिल्म का टाइटल किसी का भाई किसी की जान सामने आता है सल्मान की फिल्में देश भर में जश्न के साथ अपने आप में एक तिवार बन गई है उन्हें बॉक्स ओफिस का सुल्तान और सिंगल स्क्रीन का राजा कहा जाता है जिसे पिछले दशक में बड़े पैमाने पर सिनमा की कल्चर को अकेले ही पुनर जीवित करने का श्रेय दिया जाता है वह तीन साल के लंबे समय के बाद किसी का भाई किसी की जान के साथ एक फुल प्लैस्ड रोल में बड़े परदे पर लोटने वाले हैं और सुनने में आ रहा है कि फिल्म उन सभी एलिमेंट से भरी हुई है जो एक सलमान खान की फिल्म से उमीद की जाती है जैसे एक्शन, कॉमेडी, ड्रामा, रोमान्स और जबदस म्यूजिक ऐसे में फिल्म पर एक अधिकारिक अपडेट का बेसबरे से इंतजार कर रहे हैं और इस नए स्टील और एक क्विकी कैप्शन के साथ ऐसा लगता है कि उन्हें आखिरकार एक मिल गया है और जैसा कि सलमान ने सुझाओ दिया है कि यह अभी शुरुवात है रास्ते में कई और अपडेट आने बाकी है यह पोस्ट पिछले 34 साल में अपने फैन से मिले सभी प्यार के लिए सलमान का एक जेस्चर है जैसा कि वह कहते हैं यह सलमान खान का जमाना है और हम बस इसमें जी रहे हैं